रास्ट्रे रासधानी दिल्ली में शनिवार को जनता दल के रास्ट्रे कारेकारणी की बैठक हुई है इस बैठक में विहार की मुख्यमंद्री निदीश कुमार समीट पार्टी के वरिश नेता मौजूत रहे बैठक में संजय जहा को कारेकारी अध्यक्ष बनाया गया है इसका आयलान मुख्यमंद्री निदीश कुमार ने खुद किया मैं सुत्रों के हवाले से मिले जानकारी के अनुसार बैठक में बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले या स्पेशल पैकेज मिले इसको लेकर मन्थन किया गया है इस मसले को लेकर केंजु सरकार के सामने जेडियू मजबूती से अपना पक्ष रपकर मांग करेगी राश्ट्री कारेकारणी में इस प्रस्ताव पर मुहर लग गई है यही नहीं जार्कन विधानसभा चुनाव लड़ने का भी पार्टी ने फैसला किया है इस बैठक में लोगसभा चुनाव की समीक्षा और आगामी भिहार विधानसभा चुनाव को लेकर भी चर्चा हुई है 2025 का भिहार विधानसभा चुनाव नितीश कमार के नित्रितों में लड़ा जाएगा यह पार्टी की ओर से साफ मैसिज है जार्कन की निर्दलिय विधायक सर्यू राय भी जद्यू में शामिल दो सकते हैं राश्ट्री कारेकारणी की बैठक में जद्यू की जार्कन निकाई ने सर्यू राय समेथ कुछ अन्य निताओं को पार्टी में शामिल करने की मांग की बैटुक में कारेकारणी के सदस्य महासचीव, सचीव और प्रदेश और जक्षों के अलावा सभी सांसद और मंत्री मौजूद रहे इस दोरा पार्टी लियोड से हाल की दिनों में लिये गए तमाम निर्णयों, उसकी प्रभाव, लोगसभा चुनाओं में प्रदर्शन और अगले साल पूनी वाले विधान सभा चुनाओं के लिए आवी की रंडीती पर चर्चा की गए जेडियू नेता नीरज कुमार ने कहा हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि 2024 की चुनाओं नतीजों ने देश की राज़नीती में यह सपश्ट कर दिया है कि राज़नीती नितीश कुमार जी के एर्ध गेर्ध घूनती है इसे पहले पाती नेता संजय जा को जेडियू का राज़्ट्र कारेकारी अधियक्ष बनाया जानी के खबरों पर विजय कुमार चौधरी ने कहा था मैंने भी इसके बारे में सुना है लेकिन हमें अंतिम निर्णे का इंतजार करना चाहिए इसे पहले शुक्रवार्पू निर्टीश कुमार जेडियू की राष्ट्र कारेकारी की बैठक में खात लेने के लिए पटना से दिल्ली के लिए रवाना हुए गुरुवार्पू प्रिखान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि जेडियू और बीजेपी बिहार में सुशासन के लिए मिल कर काम करते रहेंगे पीम नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में जेडियू सांसदों के साथ बाठके बाद यह बात कही हाली में संपन लोकसभा छुनावों में जेडियू ने विहार में 16 सीटों पर छुनाव रड़ा और 12 सीटों पर जीत हासिल की इसके अलावा पार्टी को भारती जनता पार्टी के नित्रितों वाली राश्ट्री जनतांत्री गडबंधन सरकार के इस्से के रूप में केंद्री मंत्री मंडल में भी प्रतिनी धुकों मिला है जेडियू बीजेपी के प्रमुग गडबंधन सहयोगियों में से एक है